हेलो बच्चों कैसे हो आप सब आप सब अच्छे होंगे आज हम चैप्टर करने वाले हैं केरिंग एंड शेरिंग यानि कैसे एक दूसरे की केर करनी चाहिए कैसे हम अपनी चीजों को शेर कर सकते हैं अर पेरेंट्स लउफ एड केर फोर अस जैसे हमारे जो पेरेंट्स हैं हमारे मात्ऽ पिता जो हैं क्लोग care करते हैं, यानि हमाएं देखभाल करते हैं, they work hard to earn money और पैसा कमाने के लिए बहुत महनत करते हैं, they buy food, clothes and other things, वो हमारे लिए खाना लेकर आते हैं, कपड़े लेकर आते हैं, और भी बहुत सारी जरूरत की चीजे लेकर आते हैं, mother cooks food for the family, और जो हमारी mother है, जो हमारी मम्मी है, वो हमारे पूरे परिवाल के लिए खाना बनाती हैं, she keeps the house clean, और वो घर की सफाई भी करती है, my parents help me with my homework, और जो मेरे parents हैं, वो school में जो मुझे काम मिलता है, homework मिलता है, उसको पूरा करने में भी मेरी help करते हैं, they care for me when I am sick, और जब मैं बिमार हो जाता हूं, तो वो मेरी care करते हैं, I too love and help my parents, मैं भी अपने parents से बहुत प्यार करता हूं, और उनकी help करता हूं, कैसे help करता हूं, I look after my younger sister and brother, जो मेरे छोटे भेन भाई हैं, मैं उनका ख्याल रखता हूं, I bring milk and bread from the grocery shop, और कई बार मैं पास की grocery shop से दूद और bread पी लेकर आता हूं, and I welcome and serve the guests, और जब घर में महमान आ जाते हैं, मैं उनका स्वागत करता हूं, और उनको serve करता हूं, यानि पानी और नाश्ते के लिए पूछता हूं, my parents become happy when I help them, और मेरे parents, मेरे माता-पिता बहुत खुश होते हैं, जब मैं उनकी सहायता करता हूं, now here is the classroom activity, some activities are given below, right against each who does it in the family, कुछ activities के नाम लिखे हैं, तो आपके family में आपके साथ वो कौन खेलता है, कौन करता है वो चीजे, जैसे place with you, आपके साथ कौन खेलता है, आपकी mamma खेलती है, आपके चाचु खेलते हैं, भाई खेलता है, तो वो आप लिखोगे, ऐसे ही second में आपसे पूछा है, cooks food, खाना कौन बनाता है, lays the dining table, डाइनिंग टेबल पर कौन रखता है, teaches you good habits, आपको अच्छे आदते कौन सिखाता है, cleans the house, घर को clean कौन करता है, helps you in your studies, आपकी पढ़ाई में आपकी help कौन करता है, tell you stories, कहानिया कौन सुनाता है, and goes to the market to buy things, और बजार चीजे लेने के लिए, समान खरीदने के लिए कौन जाता है, तो यहाँ पर आप अपने family members का नाम लिखोगे, okay, I hope बच्चों आपको ये chapter समझाया होगा, फिर से इसको read करेंगे, और exercise की practice खुद करेंगे,